आज इस वीडियो में हम लोग डीप फर्स्टियर के सब्जेक्ट फर्मस रिट्वल इन और एनी किमिस्टी के चेप्टर गैस्ट्र इंट्रस्टाइनल एजन्स के टॉपिक एक जो टॉपिक सबसे पहले था इसी डिफाइंग एजन्स होतों होगी है उससे पहले इंट्रोड़क्शन भी घस्टो इंट्रस्टाइनल एजन्स की हुई थी उसके बाद अब एंटासेट के बारे में पढ़ेंगे इस वीडियो में पूरी मतल्ब जितनी भी कंपाउंड है एंटासेट में जैसे सोदियु में पूरी पूरी सिलेवर और होगी तो चलिये इस वीडियो को आगे शुरू करते हैं बीना देर किये हुए तो सबसे पहले एंटासेट के बारे में जानेगे तो एंटासेट हाग और प्रीपरेशन विच नियुट्राइजर देसे काब्स हाइट्रिया सब्से पहले जानेंगे एंट्रशीड डैक्ट एप एपोजिट काम करता है। है एससे दिपाइड़ाइघंट्स के एंट्र इद्सित निड्रियाई करता है सेट्रेशन फइस द म्यूय न cleanup जाने लगता है तो जानेंगे तो उसमें एक्जामपल में सोडियम बाइकार्बोनेट, मिल्क आप मेंगनेशिया और बहुत सारे हैं परदर में कंपाउंट्स के बारे में आगे पढ़ना है तो कंपाउंट्स पढ़ने से पहले हम आई यह पॉपर्टिस आफ एंटासीड जान लेते हैं सेकेंड पॉपर्टिस देखेंगे तो इट शुड नॉट काउट सिस्टेमेटिक अल्कालोसिस मतलब निट्रलाइज एचल को करना है बट एक अप्टिमम लेवर तक ही निट्रलाइज करना है ना कि वहाँ पे ऐसा एंटासीड से की मतलब इस एंटासीड यूजिना कर लें जो मतलब सिस्टेमेटिक अल्कालोसिस अल्कालोसिस मतलब पुरा इस एटिक मीडियम को डिरेक्ली फुली बैसिक मीडियम में तो फिर वहाँ पे एसी डिफाइंग एजन्स की जरूत परेगी थार्ड आइडियल प्रपर्पर्टिस के बा साइफेक्ट यहां पे साइज चुट गई है और साइफेक्ट होगी फुसका आथ फर्दर इस उट बेस्टेबल अं डिली अविलेबल इस उट प्रप्रपली इन हीविट पेप्सीन में तो प्रप्रेटलिक एग्जाइम इस उट बफर इन पीस रंग 4-6 और मॉस्त नॉत तो यह सौडियम कर दो चुटियांट अब गैस करें लुट अब्याइब अब जयादा नहीं होनी चाहिए इन तो उट पर इस पहले आभी देखा मैने कि ideal properties of antacid बहुत सारे थे उसमें मतलब कोई भी एक compound, single एक कोई compound उस पुरे ideal properties को फुल्फिल नहीं करता है so some compounds of sodium, aluminium, magnesium, calcium, klorine are widely used in combination to avoid the side effect of antacid कुछ compound जैसे sodium, aluminium, magnesium और भी है उसको are widely used in the combination to avoid the side effect of antacid मतलब एक mainly यही होता है, यह की एक constipative action करेगा कोई compound और एक lexative action करेगा, वैसे ही का mainly combination of antacid preparation में यूज होता है further of compounds के बारे में जाने तो सबसे पहले sodium bicarbonate जिसकी formula N-A-S-C-O-3 है, उसके बारे में जानेंगे तो sodium bicarbonate is prepared by, first sodium hydroxide NaOH is reacted with carbon dioxide, पहले sodium hydroxide को carbon dioxide के साथ react करा जाता है, उसके बार जो resultant product आएगा N-A-S-C-O-3 और S-2O is further treated with carbon dioxide, सबसे पहले sodium hydroxide को treat करेंगे carbon dioxide के साथ, और जो resultant product आएगा, फिर से उसको carbon dioxide के साथ करेंगे, तो मेरा sodium bicarbonate मिलेगा, फर्दार अब आगे देखें, उसके sodium bicarbonate के properties पे, तो sodium bicarbonate, white, orderless, crystalline, powder या greenhouse का form में आता है, soluble होता है, water and insoluble in alcohol, पानी में soluble होता है, sodium bicarbonate and alcohol में insoluble होता है, उसका aqueous solution is alkaline to litmus, because obvious है कि sodium bicarbonate के antacid तो वो basic रहेगा, मतलब acidic, HCl को neutralize करना है तो इस बेसिक रहेगा, उसका storage देखें तो sodium bicarbonate is stored in a well-closed container with optimum temperature maintained, because जब temperature increase करेगा तो degrade हो यह product, फिर से Na2CO3 plus H2O plus CO2 में, फर्दर आगे देखें, uses के बारे में तो sodium bicarbonate is used in electrolyte replanature, उसका systematic alkalizing agent used in the treatment of systematic acidosis, hyperchlorhydria मतलने treatment में sodium bicarbonate का यूज होता है, उसका treatment of diarrheal condition में sodium bicarbonate का यूज होता है, फर्दर second compounds के बारे में जाने तो second compound मेरा ammonium hydroxide gel है, इसकी formula A-L-OH-4-3 तो उसका preparation में देखें, तो ammonium hydroxide gel is prepared by treating ammonium chloride with ammonium hydroxide, जैसे ammonium chloride को ammonium hydroxide के जब treat करेंगे तो में लोगों को ammonium hydroxide gel मिलेगा और ammonium hydroxide मिलेगा, तो ammonium hydroxide का को ज़बरत नहीं है, तो हम यहां से ammonium hydroxide gel फर्दर ले लेंगे, उसका dried ammonium hydroxide gel के बारे में जानते हैं, तो it consists mainly of hydrated ammonium oxide and varying small quantities of basic ammonium carbonate और bicarbonate रहता है, और dried ammonium hydroxide में 47% से कम नहीं ammonium oxide, 47% से कम नहीं रहना चाहिए ammonium oxide in the form of hydrated oxide, फर्दर अब बात करें, ammonium hydroxide gel, oil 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 3 जिसकी formula उसके properties के बारे में, तो ammonium hydroxide white light, orderless, colorless, testless, amorphous powder होता है, जो insoluble है water and alcohol में, soluble in dilute mineral acid, users की बात करें, तो ammonium hydroxide gel used as a gastric antacid में होता है, dentrifices में भी यूज होता है, और ammonium hydroxide gel astringent property भी सो करता है, फर्दर बात करें, third compound के बारे में, जिस compound का नाम है Aluminium phosphate, ALPO4, तो preparation देखेंगे, तो ammonium phosphate is prepared by treating Aluminium sodium oxide, NaO2 with phosphoric acid, H3PO4, reaction preparation की है, Aluminium sodium oxide और Aluminium sodium oxide और phosphoric acid की reaction, properties की बात करें, तो Aluminium phosphate एक white powder होता है, जिसकी melting point बहुत हाई है, 1460 degree Celsius, pH जो Aluminium phosphate का range करता है, 5.5 से 6.5 तर, further storage की बात करें, तो यह store होता है, stored in a well-closed container, यूजेज की बात करें, तो यूजेज की बात करें, तो Aluminium phosphate is used as anandracid, and Aluminium phosphate is more ideal than Aluminium hydroxide gel, फर्दर बात करें, चौथे compounds के बारे में जिसका नाम है calcium carbonate, तो calcium carbonate, अगर in nature is limestone, marble, calcicate, and wetarylite, जिसके formula calcium carbonate की CSCO3 है, preparation देखें, the calcium carbonate is prepared by treating calcium chloride with sodium carbonate, जैसे calcium chloride CSCL2, और sodium carbonate Na2CO3 की जब हम साथ में treat करेंगे, तो मेरे को calcium carbonate मिलेगा, और sodium chloride मिलेगा, तो sodium chloride को फर्दर हम नहीं लेंगे, और calcium carbonate यहां से हम extract कर लेंगे, फर्दर हम बात करें calcium carbonate जिसकी formula CSCO3 है, उसके properties के बारे में, तो calcium carbonate occurs as a white, orderless, tested, micro crystalline powder, calcium carbonate is stable in air, on heating at 83 degree Celsius, it is reduced to calcium oxide, means that calcium carbonate को हम 83 degree Celsius मतलब हीट करेंगे, तो degrade हो का calcium oxide हो जाएगा और carbon dioxide देगा, फर्दर फर्दर हम बात करें तो calcium carbonate is stored in a well-closed light-resistant container in optimum temperature, because at 83 degree Celsius we have seen that calcium carbonate is being degraded to calcium oxide, फर्दर इसकी युज़ की बात करें तो calcium carbonate is used as antacid, also calcium carbonate is used in food additive, also used as calcium supplement and also calcium carbonate is also present in homeopathic medicine, फर्दर हम magnesium carbonate के बाद में बात करें जिसके formula mgco3 है, तो magnesium carbonate is prepared by treating magnesium oxide with carbon dioxide, जैसे magnesium oxide को हम carbon dioxide के साथ treat करेंगे तो उनको magnesium carbonate मिलेगा, फर्दर दूसरी preparation के बाद में बात करें तो magnesium carbonate is also prepared by treating magnesium chloride with sodium bicarbonate, जैसे mgco2 जो magnesium chloride हुआ उसको sodium bicarbonate जो further एक अधर antacid है, उससे हम जब दोनों को treat करेंगे तो उनको magnesium carbonate मिलेगा, sodium chloride मिलेगा, water and carbon dioxide, फर्दर सबको इसमें जो छोड़ देंगे और magnesium carbonate यहां से extract कर लेंगे, फर्दर हम बात करें परफटिज के बारे में तो magnesium carbonate contains 40-45% magnesium oxide, magnesium carbonate is a white odorless powder, magnesium carbonate is also stable in air, magnesium carbonate practically insoluban in water and alcohol, magnesium carbonate dissolving dilute acid, फर्दर हम magnesium carbonate की usage के बारे में बात करें, magnesium carbonate is used as antacid, magnesium carbonate also source cathartic and laxative properties, उसके बाद magnesium carbonate और food additive में और फर्दर योज होता है, उसके बाद फर्दर हम बात करें, magnesium trisilicate के बारे में, जिसके फर्मूला MgO 3SiO2 3S2R, तो प्रपरेशन देखेंगे, magnesium trisilicate is prepared by treating magnesium sulphate with sodium silicate, जैसे magnesium sulphate को हम sodium silicate के साथ जब treat करेंगे, तो हमको magnesium trisilicate मिलेगा, तो magnesium trisilicate मिलेगा, तो यहां से magnesium trisilicate को खटा लेंगे और sodium sulphate को छोड़ देंगे, उसके में, magnesium trisilicate के बारे में, बात करें, magnesium trisilicate orderless होता है, fine, white, rustless powder होता है, उसके practically insoluble in water and alcohol, इस storage के बारे में, बात करें, magnesium trisilicate is stored in a well closed container, usage के बात करें, magnesium trisilicate is used as an antacet, magnesium trisilicate is also used as an adsorbent, further हम बात करें, magnesium oxide के बारे में, जिसके formula mg हुआ है, magnesium oxide is prepared by treating magnesium carbonate, magnesium carbonate को जो हम hit करेंगे, तो हमको magnesium oxide मिलेगा और carbon dioxide मिलेगा, यहां से further हम magnesium oxide को collect कर लेंगे, और CO2 जाने देंगे, further इसके properties के बारे में जानेंगे, तो magnesium oxide bulky orderless white powder होता है, slightly alkaline in nature, practically insoluble in store, storage के बारे में बात करें, magnesium oxide is stored in a well-closed container, users के बारे में बात करें, magnesium oxide antacid के तौर पर युज़ता है, magnesium oxide additive property भी शो करता है, उसके बारे में बात करें, also used as food additive, and magnesium oxide is further also used in dentrifices, फर्दर हम बात करें, combination of antacid preparation, ideal properties में जाना था कि, कोई भी एक single compound, मतलो, फुली जितने भी ideal properties of antacid, उसको fulfill नहीं करते हैं, इसलिए, combination of antacid preparation, combination of two or more compounds, are given in the preparation of antacid, several products are available in the market containing a mixture of antacid, जिसे, most of them have a constipative effect of calcium and aluminum करेगा, और a laxative effect of magnesium करेगा, उसका एक्जाम्पल के तर्व में, तर्व में लेंगे, algaecon tablet, उसका एक main point है कि, calcium carbonate with aluminum hydroxide, yield product, which have a rapid onset with prolonged action, जो calcium carbonate, COCO 3 है, उसके बाद, with aluminum hydroxide, वैसा product yield करता है, जो rapid onset, उसकी rapid action होती है, और prolonged, बहुत देर तक उसकी जो action रती है, वैसे, combination of intensive preparation are used, mainly used in the market.